जिले के सभी धान खरीदी केंद्रों में जिला प्रशासन ने किसानों के सहूलियत के लिए प्रत्येक साल लाखों रुपए खर्च किए, पर बावजूद भी इसके जिले के ज्यादातर धान समितियों में किसानों के लिए कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं है। जिले में कुल पचास धान खरीदी केंद्र है, जिसमें पचपन हजार से ज्यादा किसान पंजीकृत हैं। इन किसानों के लिए समितियों में पीने के पानी, शौचालय तक की व्यवस्था नहीं की गई है, जबकि इसके लिए सरकार ने समितियों को लाखों रुपए मुहैया दिए जाते हैं। इतना ही नहीं बल्कि सभी समितियों में करोड़ों रुपए का धान रहता है। उसके बावजूद इस जिले के लगभग सभी समितियों में एक भी अग्निशमन यंत्र मौजूद नहीं है। इस संबंध में जिला खाद्य अधिकारी ने बताया कि सरकार ने सभी समितियों को इन सुविधाओं के लिए पैसे उपलब्ध किए गए हैं। अब उन्होंने इस बात की जानकारी भी ली जाएगी। आखिरकार आखिर अभी तक किसानों के लिए सुविधाएं क्यों नहीं दी गई हैं और जांच कर दोषियों पर कार्रवाई करेंगे।
देखिए, इसमें निश्चित रूप से आ, किसान हमारे जैसे ज़िले में हमारे पचपन हज़ार किसान पंजीकृत हैं और पचपन हज़ार किसान जब धान बेचने के लिए लाते हैं तो प्रतिदिन प्रति समिति में लगभग तीस चालीस किसान रहते हैं। तो निश्चित रूप से वहाँ पे हम लोगों ने स्पष्ट निर्देश दिया है कि वहाँ पे शौचालय का बंदोबस्त होना चाहिए, स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था होना चाहिए और उनके लिए बैठने के लिए छाँवदार छायादार जगह होना चाहिए ताकि किसान को किसी प्रकार की परेशानी न हो। इस इस हेतु उनको जो है हम लोग प्रासंगिक व्यय के रूप में और सुरक्षा और भंडारण व्यय के रूप में उनको राशि उपलब्ध कराते हैं। और निश्चित रूप से समिति के पंजीकृत कृषक हैं तो उनको एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि वो उनके लिए पर्याप्त व्यवस्था करें। इस आशय का हम लोग पत्र भी जारी किए हैं। तो पीने पानी पीने के पानी और शौचालय, टेम्परेरी शौचालय की व्यवस्था तो है, और अगर कहीं नहीं बनाए तो अपन जांच करा लेते हैं इसका। और देखिए, शासन के करोड़ों का धान वहाँ पे रहता है तो निश्चित रूप से कोई प्रकार के अनहोनी होने से बचाव के लिए उनको फायर एक्सटिंग्विशर, अग्निशामक यंत्र जो है वहाँ पे स्थापित करना चाहिए, चाहे वह छोटे रूप में हो लेकिन होना चाहिए। अगर नहीं है तो इसको मैं जो है सी सी बी नोडल से पता करता हूँ कि क्यों नहीं है, और अगर नहीं है तो उनको निश्चित रूप से खरीदने के लिए हम लोग बोलेंगे। एक नौ रुपये हम लोग उनको प्रासंगिक व्यय उपलब्ध कराते हैं और तीन रुपये सुरक्षा और भंडारण व्यय, इस तरीके से बारह रुपये प्रति क्विंटल के दर से हम लोग उनको माने राशि उपलब्ध कराते हैं। इसी राशि से उनको व्यवस्था करना होता है।
धन्यवाद।